नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी हम बोर्ड परीक्षा में कैसे लिखें ये सीखेंगे। हम पूरे साल अच्छी मेहनत करते हैं, अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, तो हमें अच्छे से लिखना भी सीखना होगा। बोर्ड परीक्षा में लिखने का तरीका यदि आपका अच्छा है तो आपके नंबर अपने आप आएंगे, अच्छे नंबर आएंगे आपके। तो दोस्तों यहाँ पर आपका बोर्ड का पेपर कुछ इस तरीके से आता है, जिसमें यहाँ पर कुछ निर्देशन लिखे रहते हैं और कुल ये आपका अच्छे नंबर का पेपर है, जिसमें आप तीन घंटे और पंद्रह मिनट का समय मिलता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो सेक्शन ए है उसमें आपका प्रत्येक question एक एक नंबर का है। तो देखिए, पहले आप समझिए कि कौन सा question हमें पहले करना होगा और जिससे कि हमें ज़्यादा फायदा होगा। तो दोस्तों यदि यहाँ पर आप एक question अटेंड करते हैं, एक question सॉल्व करते हैं, हल करते हैं, तो केवल कितना नंबर मिलेगा, एक मिलेगा। अब जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपके नंबर भी बढ़ते जाएंगे। तो सेक्शन ए हो गया और उसके बाद हम सेक्शन बी की बात करते हैं। तो इसमें आपका एक question यदि आप हल कर लेते हैं और वो सही होता है, दो नंबर मिलेंगे, यानी आपको नंबर बढ़ते जाएंगे। ठीक है, अब उसके बाद सेक्शन सी में एक ही question यदि आपने हल किया है तो नंबर तीन मिल जाएंगे, यानी इसका एक question हल करो और सेक्शन ए के तीन question हल करो, बराबर है। ठीक है, ऐसे तुलनात्मक रूप से समझिए। यहाँ पर सेक्शन डी में आप एक question हल करते हैं तो आपको चार नंबर मिल जाते हैं, जबकि सेक्शन ए में आपको चार question हल करने पड़ेंगे चार नंबर के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सिंपल है, पहले हम उस पार्ट को लेंगे जिसमें क्या हो, नंबर ज़्यादा हो। जैसे हम यदि इस पूरे पार्ट को हल कर देते हैं, ठीक है, सेक्शन डी को हल कर देते हैं, तो इसमें question कितने हैं, एक दो तीन, तीन question है। ठीक है, यानी हमारे एक सेक्शन को हल करने से टोटल कितने नंबर आ जाएंगे हमारे पास, बारह नंबर आ जाएंगे। अब दोस्तों जैसे आप हल कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या करना है, ऐसे हल करना। देखिए सेक्शन डी, पहले सेक्शन डी लिख दिया, उसके बाद सेक्शन डी के जो भी आप question हल कर सकते हैं उन सभी question को सीक्वेंस वाइज हल कर दो। जैसे मैं इक्कीस नंबर, बाईस नंबर, तेईस नंबर ऐसे रेगुलर क्रम वाइज हल कर दो। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, जो एग्जामिनर कॉपी चेक कर रहा है ना, उसके लिए आपकी कॉपी चेक करना आसान हो जाएगा और उसको पता रहेगा कि बंदा क्रम वाइज question को हल कर रहा है, इसका मतलब इसका तैयारी अच्छा है, इसका कॉपी में दम है। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए एक इसका हो गया कि भाई ज़्यादा नंबर का question, एक question पूरा हल हो गया, अच्छे से हल हो गया, सीधे चार नंबर मिल रहे हैं। ठीक है, और दूसरा इसका क्या फ़ायदा है, देखिए ये बड़े question है, इसमें हमें पूरे नंबर जब मिलते हैं जब हमने इसको पूरा हल किया, यानी थोड़ा टाइम ज़्यादा लेगा।
तो यदि हमने स्टार्टिंग में हमारी स्पीड भी अच्छी रहती है और हमारा माइंड भी फ्रेश रहता है तो स्टार्टिंग में यदि हमने एग्ज़ाम में बड़े question हल कर लिए तो उसके बाद हमारा कॉन्फिडेंस अच्छा हो जाएगा और छोटे question फिर हम लास्ट में हल कर सकते हैं, कम टाइम में हल कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि हमारे पेपर में question कम से कम छूटेंगे और ऐसा भी हो सकता है कि हमारा एक भी question ना छूटे। ठीक है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है question छूटने का, सबसे बड़ी वजह होती है, पहले हम छोटे छोटे question में सारा टाइम लगा देते हैं, उसके बाद बड़े question ज़्यादा टाइम लेते हैं तो वे हमें हल करने में मुश्किल लगने, लग जाते हैं और हम थक जाते हैं, लास्ट में तीन घंटे लिख लिख के थक जाते हैं। तो इसीलिए पहले बड़े question को टारगेट कीजिए। उसके बाद सी सेक्शन कर दो, ठीक है, कैसे करना है वैसे सेक्शन सी लिखना और हल करना है। अब ए और बी में से आपको कोई भी जो पसंद है, अच्छा है, उसको हल कर दो। अब आप क्योंकि इसमें दो नंबर का, उसमें एक नंबर के हैं, तो उसमें ज़्यादा question अटेंड कर, करने से इसका ये आपका बराबर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपके आ, मन में ये दिक्कत हो रही है कि मैंने सेक्शन डी देखा, इसमें से मुझे एक भी question अच्छे से नहीं आ रहे हैं, तो फिर क्या करें? जबकि आपको सेक्शन ए में बहुत सारे question, जो सिंपल एक लाइन के question हो, बहुत सारे question आपको अच्छे से आ रहे हैं, तो उस स्थिति में फिर आप क्या करेंगे, सेक्शन ए के question को पहले लेकर चलेंगे, ठीक है। सेक्शन डी के question यदि आपको नहीं आ रहे हैं तो उस स्थिति में फिर सेक्शन ए को लेकर चलेंगे, क्योंकि उसके अलावा आपके पास अब कोई ऑप्शन ही नहीं है। ये जो मैं बात बताई ना पहले वाली, कि पहले हम बड़े question अटेंड करेंगे क्योंकि हमारा स्टार्टिंग में ऊर्जा अच्छा रहता है, एनर्जी अच्छा रहता है, तो उनको हम फास्ट फास्ट हल कर देंगे, ठीक है। वो उन विद्यार्थियों के लिए जिनका तैयारी अच्छा है और वे ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं। अब देखिए, ये आप आ, का जैसे सिंपल सिंपल question है, एक एक लाइन की सिंपल question है और इनमें आपको काफ़ी सारे question आ रहे हैं अच्छे से, तो फिर आप सेक्शन ए से ही शुरू करें। और उसमें भी ध्यान रखें कि कोशिश यही कीजिए कि जब सेक्शन ए शुरू कर दिया तो अब सेक्शन ए के ही question हल करने हैं, ठीक है, जितने आप मैक्सिमम कर सकते हैं। उसके बाद सेक्शन बी में जाना है, ऐसे सेक्शन वाइज हल करेंगे तो एग्जाम के लिए आसान होगा और आपके लिए भी आ, कम टाइम में ज़्यादा question अटेंड करना संभव हो पाएगा, नहीं तो सारा मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। और सबसे अच्छा तरीका यह है कि एग्ज़ाम से पहले इस तरह की, कि कुछ प्रैक्टिस question ले, प्रैक्टिस करने के लिए कुछ question पेपर ले आइए और उन पर आपका इस तरीके से पहले अभ्यास करके खुद को परफेक्ट कीजिए थोड़ा।